हालोग स्टुडेंट्स हम लोग साइंस सब्जेक्ट पढ़ रहे थे कलास और हम लोग का साइक़ंड चेप्टर चल रहा था ठीक है तो हमारा अगला टॉपिक है जलिये विलियन में अम्र तथा छारक देखिए जलिये विलियन में अम्र तथा छारक ठीक है यह वाला हमारा नेक्स टॉपिक है इससे पहले हमने चारक के साथ आधात्युक आपसाइट की करिया कराई थी और उससे पहले हमने अम्र के साथ में धात्युक अप्साइड किरेया कराइस दात्य आपसाइड क्या होते हैं कि पानी का विल्यन यानि कि जल का होता है जो जल होता है वो हमारा जली विल्यन कहलाता है तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि जली विल्यन में अम्लों को हमें देखना है तो सबसे पहले हम अम्लों को देखते हैं तो जो जली विल्यन में हमारे अम्लों होते हैं वो जल की हुपस्तिती में है जलकी उपस्तिती में हैC aparece जो होते है अशरण और सबस्तिति हैन चनिके जो होते हैं। ठीक है और हमारा नेक्स इसता पाइंट है कि जो हाइडोजन आएन होते हैं वो उसमें एच प्लस पानी में जो हमारे हाइडोजन आएन होते हैं वो एच प्लस की फॉर्म में नार्वे करके एच थ्री ओ प्लस यानि कि तरन होते हैं कि हाइडोनियम आएन की यानि के रूप में गैन्ती कि होते हैं आएक हाइडोनियम आएन ठीक है तो ये हार्टो में के रूप में ऊपस्थित रहते हैं देखिए concerning यह किसमे होते हैं जल में एक करते हैं थी हैरोनीय एन ऊसुत होता है वह जल के तो यह हमारा Hydroniumयon फूआ यारन है प्लस हमारा हुआन तो यह तो यह तम्हारा Hydronium आयन हो गया है देखिए हाइड्रोनियम आएन प्लस chlorine निकली ठीक है क्लोनियम निकली वह अधातमक होती है ठीक है तो यह हमारी अभिक तो जल्य विल्यम में होने तो होके हमारे अम्रेग ठीक है नेक्स आता है करें हमारा जल्य विल्यम आयन के रूप में उपस्थित रहते हैं ठीक है अब हमारे आते हैं छार ठीक है यानिकी छार ठीक है अम्र जो थे वो जल में क्या दे रहे थे वो है अब हमारे चार ठीक है वो जल की उपस्थिती में ओफ निगेटिव आयन उत्पन करते हैं यानिकी हैरोकसाईड आयन ठीक है यह देखिए जो चार ठीक है जल की उपस्थिती में जल की उपस्थिती में ओफ निगेटिव यानिकी हाइड आयन बनाते हैं या उत्पन करते हैं ठीक है अब देखिए इसका ईजामपल देख लिए तो यह क्या निकालेगा देखिए और हमारे क्या निकलेंगे और निकलेंगे और निकलेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो गया होगा देखिए अब जो है इसके बाद में आता है हमारा next topic देखिए कि जब हम लोग देखिए इसकी बाद क्या आता है कि जब हम लोग जल के साथ जो है अमल और छारक मिलाते हैं तो हमें क्या-क्या साफधानिया बरतनी परती है ठीक है अगर हम उन साफधानियों को नहीं बरतेंगे तो हमें कोई न को इसका उल्टा रियक्शन प्राप्त होगा ठीक है तो जल में अमल बाद छारक मिलाते समय साथ जानिया ठीक है तो हमें कौन-कौन सी साथ जानिया बरतनी चाहिए ठीक है तो यह इसका नमबर एक हमारा है कि जब भी हम लोग जल में अमल या छारक को मिलाएंगे तो हमें जल को हमेशा धीरे धीरे हिलाते रहना चाहिए ठीक है देखिए हमेशा अमल बाद छारक को जल में हिलाते रहना चाहिए जब हम लोग जल में छारक या अमल मिलाते हैं तो उसे लगाता धीरे धीरे हिलाते रहना चाहिए और हमारा next point आता है कि यह जो प्रिक्रिया होती है जो हम लोग जल में छारक और अमल मिलाते हैं तो यह हमारी अविक्रिया होती है उसमा छेपी ठीक है उसमा छेपी अविक्रिया होती है अब उसमा छेपी अविक्रिया क्या होती है यह मैंने आपको पहले बता दिया था फिर्मी में रिपीट कर देती हूं जो उसमा छेपी अविक्रिया होती है उसमा उसमें उसमा निकलती है ठीक है तो वो हमारी उसमा छेपी अविक् उस्मा छे पी डिन सकते हैं जो यह जो केलिया होती है जाँ मारी उस्मा खें पी गरिया होती कमारी विक्रिया में और उस्मा छेप करने के लिए यह प्र चाल परकर को किसे हैं समने कि तूत नहीं ही किछ का प्दरी की एक वैसके विनेवरे सब्सक्मたों कियों गांड़ को लुतÁ है ऊसे कि परकर के बार क्मा लाया थिया वितorn घ्रीम आशनल नristकर के नेरे सबस्टा से। इसी लिए उसको लगातार हिलाते रहना चाहिए तो यह तो हमारा जली बिल्लियन में छारक और अमलों को मिलाते समय जो है जो हम लोग जल में अमलों छारक मिलाते हैं उसको साफधानिया है कि उसको मिलाते समय हमें कौन कौन सी साफधानिया वरतनी चाहिए ठीक है तो इसका ध्यान रखिए, अब इसके बाद हमारा next topic आता है, देखिए, इसके बाद हमारा आता है, अमल वा छारकों की प्रवलता, अमल वा छारकों की प्रवलता, ठीक है? अब ये देखिए, कि जो हमारे अमल और छारक होते हैं, तो वो कितने प्रवलता है, ठीक है? तो ये तो हमारी कहलाती है प्रवलता, तो ये देखिए, आप जानते हैं, मैंने अभी भी बताया आपको, कि जब हम लोग जली बिलेन में अमल मिलाते हैं, तो वो कौन सा आयन देत तो यह तो मैंने अभी बताया ठीक है तो किसी चारक या अम्लिकी प्रवलता जो होती है वो उसके हाइडोजन आयन और ओफ निर्वा करती है सांदर्ता मतलब की कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन क्या होती है कि उसमें जो है उसका गार्वापन कितना है उसमें कितनी मात्रा में उसको मिलाया गया है तो वो तो हमारी वहलाती है सांदर्ता यानि की कंसंट्रेशन को उस पर निर्वार करती है ठीक है तो किस पर निर्वार करती है आयनों की सांदर्ता पर निर्वाद करती है तो यह तो उसकी प्रवलता होती है उसके हाड्रोजन आयन होते हैं या हाड्ओक्सायड आयन होते हैं उसकी कंसेट्रेशन पर यानि की सांदता पर फिर उसके बाद में आता है कि जो हमारे अम्ल होते हैं वा छारक, अम्ल वा छारक की प्रवल्ता, सार्भॉमिक या इसको बोलते हैं सार्वत्रिक सूचक, द्वारा घ्याद की जाती है, अब देखे, कि इसमें हमारा शब्दा है सार्भॉमिक सूचक या सार्वत्रिक सूचक, अब ये सार्वत्रिक सूचक या सार्वत्रिक सूचक क्या होते हैं, भूलिये। ज्या सारवत्रिक बोलिये. एक ही बात होती है. कई लेकि कार्वाण श्री लिखती है जाएं, कई बार अलग अलग नामों से आ जाती हैं। इसलिका की प्रवलता होती है वो सारवत्रिक सूचः द्वारा द्वारा घ्याती है. ठीक है सार्वत्रिक सूचक द्वारा या सार्भॉमिक सूचक द्वारा ग्याद की जाते है अब आप कहेंगे कि ये सार्वत्रिक या सार्भॉमिक सूचक है क्या सार्वॉमिक या सार्वत्रिक सूचक ठीक है तो ये क्या है ये देखिए जो सार्वत्रिक और सार्भामिक सूचक जो होते हैं वो जो होते हैं वो अनेग सूचकों के का मिस्रण होते हैं इसको हम लोग ऐसे आपको समय में नहीं आ रहा होगा आप इसको ऐसे रिखे रही इसको हम लोग बोलते हैं पीयज पेपर यानि की पीयज पत्र ठीक है तो इसको प्रकार के सूचक होते हैं उनका उनसे मिलकर बना हुआ होता है तो यह सूचकों का एक मिस्त्रण होता है तो यह विलियन में या कि हाइडोजन आएन की जो होती है सांगरता होती है उस पर बहुत सारे रंग प्रदर्शित करती है यह देखे ऐसे जैसे कि मार लो हमारा यह एक पी एच स्केल है ये क्या है pH scale तो ये तुम्हार pH scale होता है तो ये तुम्हार pH scale जो होता है उसके जो नंबर होते हैं वो 0 से लेके 14 तक होते हैं यानिकी 14 तक होते हैं देखिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आर्थ, नो, दस, ग्यारा, बारहा स्क्वादर बढ़ा लेते हैं तेरा और ये हमारा आया चौधा देखिए नंबरी कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आर्थ, नो, दस, ग्यारा, बारहा और तेरा ठीके तो जो हमारा पियर्च स्केल होता है उसके जो नंबरी होती है वो 0 से लेके 14 तक होती है ठीके अब ये इसमें कौन-कौन से रंग पर दर्शित करता है वो मैं आपको बता देती हूं, देखिए, ये शुल होगे तो ये लाव लंग पर दर्शित करता है रैड, ये हां तक रैड रहेगा ये भी रैड रहेगा ये भी रहेगा फिर इसके बाद ये धीरे धीरे औरेंज बदलता है औरेंज से वो और थोड़ा सा औरेंज और यलो ऐसे रहता है औरेंज और नीचे यलो ऐसे रहेगा कलर ठीक है फिर यहां पर यलो यानि की पीला हो जाता है फिर यह घर ग्रीन होते रहता है जिले हलका ग्रीन आएगा फिर उससे बढ़ता चला जाएगा दार्क ग्रीन हो तो इसमें किस तरह से प्रदर्शित करता है है पहले यहां से रेड सुरू होता है यहां तक तो लगवाई लाग निग रहेगा जब तक कि प्रदर्शित करता है ठीक है फिर धीर औरेंज फिर औरेंज यलो बदन जाएगा फिर यलो फिर हलका ग्रीन फिर डार्क ग्रीन से होते होते हैं यह लाष्ट में ब्लू कलर का हो जाता है ठीक है अब देखे यह इसका मतलब क्या है आप यह गहेंगे देखे यह तो हमारा प्येच स्केल हो गया ठीक कर ने यह वाला पॉइंट हो भगा यह कितना है किया कि यह हां पिएच कितना है स्थैवन देखी जो इहां पे हमारा सीविन होगा वह लवड बन जाया यानि वह उदाषी मुझा तो पिएच सैवन पे तो हमारा लवड होता है ठीक है यह देखिए इसको आप color करकते हैं यह रहता है उपर blue color का ठीक है यानिकि इसमें water ठीक है समझ लीजिए एक तरह से ठीक है यह हमारा रहता है white color का तो यह तो हमारे है h plus i ठीक है और इधर जो बढ़ता जाएगा यह हमारे है oh negative ठीक है तो जो हमारा जब pH हमारा 7 होता है यान कि 7 होता है pH 7 पे तो लबड होता है हमारा बिलेंड कोई भी हुआ ठीक है देखिए फिर जितना भी हम लोग इधर जाएंगे ठीक है इधर का मतलब क्या है कि 7 से आगे बढ़ेंगे 8 9 10 11 12 13 14 तक मतलब कि 7 से हम जब इधर बढ़ेंगे तो हमारा बिले हमारा अमली होता जाएगा साथ से जम लोग देखिए साथ पे बिल्कुल मेंड पॉइंट पे हमारे लबड है ठीक है तो इहां से जब लोग इधर बढ़ेंगे और हमारा पी एच की वैलू है वो इधर कम होती जाएगे ठीक है और इधर हमारे हाइड्रोकसाइड आइन पड़ेंगे और हमारा पी एच भी बाड़ता जाएगा तो इधर हमारा बिल्यन वो छारी होता जाएगा आगया समझ में ठीक है अब देखिए आगये इसको और अच्छी पर समझाती हूं कि यह देखिए इस तरह से समझ में आएगा आपको जो हमारे पी एच होती है किसके बरावर 7 के बरावर देखिए 7 के बरावर मैंने समझ रहा है अब देखिए जब हम लोग pH को जो हमारी इदर कम होती जाएगी देखिए लोग होती है पियस हमारी कम रहेगी 7 से इधर देखिए जर सक्सक्राइबर 5 जो हमारी इदर कम रहेगी तो हमारा में अमली हो जाएगा ठीक है और हमारी इधर TH value Seven से जाधा रहेगी Seven से जाधा मतनक्ति इधर बढ़ जाएगी तो हमारा billion कैसा हो जाएगा छारी है billion ठीक है आगे होगा समझ में इतना ठीक है तो जो है अब मैंने आपको बता है कि जो seven पिएच्छ हमारी सेवन से जाधा होगी तो जलेशन हमारी छारी होगा। अब देखें synth 17 चान बाद मारता है। के अलब आए झानो अगुल आधा कि झानिक जीविन में 79 का महत तो क्या होता है साग्रेटरिक सूचक होता है इसका है तेने जीवन में मतलब की जो मिलोग इस लेकर राता कि दिन्शर्य वर थैं। estàज उसको हम लोग झानिक शीवन भो़ते हैं एटाइक थैं डैनिक जीवन में pH का महत्तो ठीक है यह देखिए तो इसमें हमारा पहला point आता है कि जो हमारी body होती है जो हमारा शरीर होता है वो 7.8 तक के pH पर कारी करता है ठीक है जो हम लोग काम करते हैं तो उस टाम हमारी body कितने काम करती है कौन से pH पर? साथ से 7.8 तक देखिए हमारा शरीर साथ से 7.8 pH पर कारी करता है ठीक है? next point हमारा आता है कि जो बरसा का जो जल होता है जो बारिश होती है उसका जो पानी होता है अगर देखिए यह देखिए फर मैं लेक्ती फिरकम लाती है बरसा का जल pH 5.8 नहीं 6 से कम हो जाता है तो वह अमलिय बरसा कहलाती है अब देखिए बरसा का जो जल होता है अगर उसका pH वैलू उसकी अगर 5.6 से कम हो जाती है तो बह बरसा हमारी अमलिय वर्षा तहलाती है जो अमलिय वर्षा होती है उसके कारण जो आप जानते होंगे बताया भी होगा आपकी ठीचर बगाया नहीं बताया होगा कि इस अमलिय वर्षा के कारण जो होगा ताज महल है उसका जो कलर है वो लगातार पीला होता जा रहा है पीला होता है पहले जब वो था तो उस टाइम वो बिलकुँछ सफेद था चमकता था लेकिन अब जैसे ही धीरे धीरे टाइम बढ़ गया है तो उसका जो कलर है वो लगातार पीला होता जा रहा है वो इसकी बज़े से सिर्फ अमली बर्षा की बज़े से ठीके अब इसके बाद में आता है नेक्स हमारा पॉइंट है कि मूँगा पीयच 5.5 से कम होने पर डातो का च्छे प्रागम हो जाता है अब प्रेट च्छे क्या होता है बताती हूँ प्रागम हो जाता अगर हमारे मूँगा पीयच होता है वो 5.5 से कम हो जाए तो हमारे जो दात होते हैं उनका 6 सुरू जाता है 6 मतलब की दातों का गलना प्रारम हो जाता है इससे बचने के लिए आप क्या करते हैं कि आपको बिटमिन C जाधा लेना चाहिए और कम से कम दिन में दो बार ब्रश करें तो इस प्रागम से आप पस सकते हैं ठीक है फिर हमारा नेक्स पॉइंट आता है कि मधुमक्खी काडनक अम्र छोडता है जिसके काराण जलन होती है और क्या होता है दर्द होता है ठीक है अब इसका क्या मदला हुआ जो मधुमक्खी होती है कि जब वो काटती है तो आपने देखा होगा कि जब वो काटती है तो हमें बहुत तेज जलन होती है और दर्द भी होता है साथ में तो वो क्यों होता है कि जब मतलब कि जब वो काटती है तो उसमें एक एसिट छोड़ देती है उसके डंक में कौन सा एसिट होता है उस एसिट जब भो तल्टक की चाटते हैं तो मैथजोय फाटते मेथजोरेक कारण मेथभीमृ क्यांतों ठीक है तो अगर यह मैं तो नहीं कहते हैं तो हमें ऐसा कुछ भी नहीं होगा ठीक है इसके बाद हमारा आता है नेक्स पॉइंट आता है हमारा अच्छी उपज उपज मतलब कि पेड़ पॉधों का जो बढ़ना उनसे जो भी अनाज बगारा जो मिलता है वो अच्छी मात्रा में ठीक है तो अच्छी उपज के लिए पौधों को एक निश्चित pH की आवशक्ता होती है ठीक है एक निश्चित pH की ठीक है देखिए अब इसका क्या मगदा हुआ कि अच्छी उपज के लिए पौधों को एक निश्चित pH की आवशक्ता होती है जो हमारे पौधे ग्रोध करते हैं वो सभी पौधे अलग अलग pH प तो अच्छी ग्रोध करता है कोई ऐसा होता है जो कि 6-7 पीच पर चीग करता है को यह साथ से 8 पीच पर चल्ग पर चल्ग करता है तो यह तो हमारे हो गया कि दैनिक जीवन में हमारे pH की क्या क्या values है, क्या क्या महत है, ठीक है, क्या क्या importance है, ठीक है, तो ये तो आपको समझ में आज रहा होगा, बहुत simple सा है, कि फिल भी आज पार repeat कर देती हूँ, आपको देखिए, कि हमारा सरीर साल से 7.8 पर, मंदब 8 क्या है, pH पर, कार ये करता है, ठीक है, यादरना ये pH values ठीक है, कभी गाम में पूंच भी ली जाती है, ठीक है, तो आपको यादरना है, बरसा का जल 5.6 pH से जब कम हो जाता है, तो अमलिये बरसा होती है, ठीक है, ये वाला यादरना 5.6 से कम हो जाती है, तो अमलिये बरसा होती है, ठीक है, एक गाम मे पूछ भी लिया जाता है फिर है मुँख का पी एच 5.5 से कम होने पर दातों का च्छाय प्राराम हो जाता है यह भी इंपॉर्टेंट है इसको याद दखिया है फिर है मधुमक्खी का डंक अमर छोडता है जिसके कारण जलतबा दर्द होता है तो याद दखिने है कि जो अच्छी उपज के लिए पौध्मों को एक निश्चित पी एच वैलू याद की आवशक्ता होती है तो यह तो हमारे हो गया पी एच तीक है यानकि सार्वत्रिक सूचर ठीक है अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है या नेक्स्ट टॉपिक आता है देखिए हमने अम्र लेका सूरू सोल आता है अम्र डटा स्थी अ कौह ड़ी एक बताती हुआ हूं देखिए कि हमारा लवढ बनता है किस सेवें अम्र सहारक Запा नेकिक सर्य मारे सवेंट तो यह मैं आपको पहले सी बताती है आ रही हूँ देखिए अम्ल प्लस छारक मिल्ट के क्या बनाते हैं लवर बनाते हैं और जल यानि कि पानी ठीक है यह वार यह विक्रिया मैंने आपको समझाईए तो देखिए अम्ल गौन सा लेते हैं हमनों एक्सियर हैड्रोप्रोडिस सॉडियांगी निगलेगा क्लोरिम जर्स निकलेगा सोडियूम ऊठाके हम लिखते हैं फिर कलौरिण को उठाके हम लोग उठा लिखतेते हैं एनसील된 झाइट तो यह हमारा सॉडियं ड़ीयल और फ् wonders अल्यारिस तो क्या उद्विघ यतलिया और जलड अगतों हा नफ पानी निकल गए देखिये है एज तू ओं तो यह तो हमारा लबर बने गए है कौन सा बना एने सील के भी अलावा अनिलबर भी होते है देखिये अनिलबर सिह सिय यरानि कि सोडीं कलोराइड हमारा होता यह तो कि और क्योंकोowned होती सीय सिययल टो यानि की कैलसियम क्लोराइड थी, कि सी यू टो टिम थिखना कि अगर आपको लिखने के लिए आ जाएं कि तो तीन चार लबडों के नाम के नाम formati तो आप लिख सकते हैं, sodium chloride, calcium chloride, copper sulfate और हमारा potassium chloride, ठीक है, इनके formula देख लीजिए, CACL2, CUSO4 और हमारा KCl, ठीक है, के होता है हमारा potassium, ठीक है, तो ये तो हमारा हो गया लबड, ठीक है, अब हमारा जो लबड होता है, वो कही रस्टायनों का निर्मार करता है, वो रस्टायन रस्टायन मतलब chemical, ठीक है, लबड से रस्टायनों का निर्मार, ठीक है, देखिए, नमबर वन हमारा क्या आता है, sodium hydroxide, देखिए, sodium hydroxide, ये तो हमारा पहला रस्टायन हो गया, नमबर दो हमारा आता है विरंजशक चूर, विरंजशक चूर को हम लोग bleaching powder भी घुलते हैं, ठीक है, फिर next हमारा आता है baking soda, सबी लोग जानते होंगे इसको, खानने में डाला जाता है, ठीक है, नमबर चार हमारा आता है धोने का soda, इसको भी जानते होंगे, और हमारा next और last आता हमारा plaster of Paris plaster of Paris यानि कि P.O.P जो कि घरों में आप लोग जानते हैं कि घरों में जो पुताई होती है तो P.O.P का इस्तमाल करते हैं दिवालों को चिकना करने के लिए कि जहां पे दिवालों तूट जाती है करने का plaster तो हम लोग P.O.P से ही उसको सही कराते हैं ठीके बहुत सो लोग पूरे घरों में भी P.O.P का यूज करते हैं ताकि उसकी जिवाले होती हो शाइन करती हैं चमकती रहती है ठीके तो यह तो हमारा हो गया plaster of Paris तो यह हमारे लवर से रसायनों का निर्मान हो गया पांच रसायनों का sodium hydroxide, बिरंजग चुन, बेकिंग सोडा और धोने का सोडा लास्ट हमारा आता है plaster of Paris यानिकी P.O.P ठीके अब हम इनको जो हमारे पांच रसायन हैं हम इनको एक-एक करके बढ़ेंगे कि उनका निर्मार जाते होता है उनका उपयोग कहां कहां होता है और किसमे होता है ठीके तो हमारा पहला कौन सा है sodium hydroxide देखिए अब इसको अटा जे रहे हैं सब एक-एक करके हम लोग उसक sodium hydroxide इसका formula क्या होता है NaOH मैंने बहुत बार बताया है आपको ठीक है sodium hydroxide ठीक है NaOH अब इसका निर्मार कैसे होता है देखिए देखिए निर्मार की जो sodium chloride जो होता है हमारा ठीक है आइने सियल उसको जलिये विलियन से बिद्दुत प्रवाहित करने पर ये वियोजित होकर sodium hydroxide उतपर्ण करता है देखिए sodium chloride के जलिये विलियन में बिद्दुत प्रवाहित करने पर क्या होता है फिर sodium hydroxide जो होता है फिर वाली जब करते हैं तो बियोजित होकर मैं जब कि अलग हो कर ठीक है करने पर क्या बनता है ये हमारा एने वियोज यानि की sodium hydroxide ठीक है उतपन करता है उतपन करता है देखिए अब हम इसको अधिक्रिया से समझेंगे तो कि क्या लिया था हमने sodium chloride का जलिये बियोजित होकर अलग हो जाता है तो वह क्या बनाता है हमारा उतपन होता है निर्मार उसका करता है और हमारी क्लोरीन गैस निकलेगी और हमारा hydrogen निकलता है देखिए कैसे प्रवाहित करने पर ठीक है हमने जलिये विलेन में इसकी अविक्रिया कराई यानि कि जल के साथ अविकनिया थर्य और क्या प्रवाहित करने पर विद्दुद प्रवाहित करने पर तो हमारा क्या बना दिए हमारा सोणियू। थीCplayer और हगे विट्अचन ह हमारी निकल धो के ओडिया और हमें कितना क्या ची मिलानी है ठीक है तो यह आपको याद ही करनी पड़ेंगी ठीक है फिर जो है अब हम देखें